Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन। इससे पहले हमने एक से लेकर आठ तक आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है, ठीक है, एक से लेकर आठ तक। तो पहले आप इनको देखिए, उसके बाद ये देखना है, ठीक है। सभी हम मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को जो है डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। आज आपका क्वेश्चन नंबर नौ है, कह रहा है विटामिन से आप क्या समझते हैं, ठीक है। विटामिन से आप क्या समझते हैं ये बताना, और इसके प्रकार, विटामिन के प्रकार कितने हैं उनको एक एक करके बताना है। स्रोत तथा उपयोगिता का वर्णन कीजिए। विटामिन के सोर्स कौन कौन से हैं और इनके यूज क्या है, उपयोगिता क्या है, ये आपको बताना है, ठीक है। What do you mean by vitamin, describe their types, source and significance, ठीक है। तो ये सभी आपको डिस्कस करना है इसमें। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन पे, ठीक है। कह रहा है क्या हो गया आंसर, कह रहा है जंतुओं के शरीर में उपापचय के लिए, उपापचय मतलब कि जो आपका ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होता है, ठीक है, तो इसी इन दोनों अभिक्रियाओं को कहते हैं उपापचय, ठीक है। क्या कहते हैं? उपापचय के लिए विटामिन की सूक्ष्म मात्रा आवश्यक होती है, ठीक है। जंतुओं के शरीर में ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ठीक है, इसके लिए विटामिन सी की बहुत कम मात्रा की आवश्यकता होती है, ठीक है, जंतुओं के शरीर में। कह रहा है यद्यपि यह ऊर्जा प्रदान नहीं करते, इनसे ऊर्जा नहीं मिलती, ठीक है, किससे? विटामिन जो है आपके वो ऊर्जा प्रदान नहीं करते हैं, लेकिन इनका काम क्या होता है, ये अन्य ईंधन पदार्थों के संश्लेषण, यानी कि आपके शरीर में जो एनर्जी उत्पन्न होती है, ठीक है, तो उसमें कुछ ना कुछ पदार्थ आपके वर्ण होते हैं जिनसे आपको एनर्जी मिलती है, तो उन ईंधन पदार्थों के संश्लेषण यानी कि उनका निर्माण कैसे है, कैसे होगा और सही उपयोग का नियंत्रण करते हैं, ठीक है। अन्य ईंधन पदार्थों का निर्माण और उनका जो है सही उपयोग किस तरह से हो, इस चीज को ये कंट्रोल करके रखते हैं आपके विटामिन, ठीक है। अतः इनकी कमी से उपापचय, उपापचय जो आपका ऑक्सीडेशन रिडक्शन होगा वो कैसा हो जाएगा, त्रुटिपूर्ण हो जाएगा, ठीक है, पूरी तरह से नहीं होगा, बाधित हो जाएगा और शरीर को रोगीला बना देगा। क्या कर देगा? शरीर को रोगीला बना देगा, ठीक है, आपके अंदर रोग उत्पन्न होने लगेंगे, ठीक। इसलिए इन्हें वृद्धि तत्व, ठीक है, क्या कहते हैं आपके वृद्धि तत्व कहते हैं या ग्रोथ फैक्टर कहते हैं। और इनकी कमी से उत्पन्न होने वाले रोगों को क्या कहते हैं, इनकी कमी से उत्पन्न होने वाले रोग आपके क्या कहलाते हैं, अपूर्णता रोग कहलाते हैं, ठीक है। क्या कहलाते हैं आपके? अपूर्णता रोग या डेफिशिएंसी रोग, ठीक है, यानी कि विटामिन की कमी से होने वाले रो, रोग क्या कहलाएंगे आपके, डेफिशिएंसी रोग डिसीज, ठीक है, किसी चीज की कमी से, ठीक है, तो आपके क्या कहलाते हैं वो डेफिशिएंसी डिसीज कहलाते हैं। फुल्क ने, किसने? फुल्क ने, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव में आपका आ सकता है। किसने? फुल्क ने उन्नीस सौ बारह में, ठीक है, किसमें? उन्नीस सौ बारह में विटामिन शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। इन्होंने केवल विटामिन शब्द का प्रयोग किया था। कब? 1912 में। ये सरल कार्बनिक पदार्थ होते हैं। कैसे होते हैं? सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, ये बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होते हैं। विटामिन या तो स्वयं उपापचयी उत्प्रेरकों, ठीक है, उपापचयी उत्प्रेरकों मतलब कि जो आपकी ऑक्सीडेशन रिडक्शन की क्रिया होती है इसमें उत्प्रेरकों का कार्य यानी कि कैटालिस्ट की तरह कार्य, या तो स्वयं उपापचयी उत्प्रेरकों अर्थात एंजाइमों के को एंजाइम का कार्य करते हैं, ठीक है। किसकी तरह कार्य करते हैं? या तो ये स्वयं किसका कार्य करेंगे? उपापचयी उत्प्रेरकों की तरह कार्य करेंगे, या किसकी तरह कार्य करेंगे? अर्थात उसका मतलब है कि एंजाइमों के को एंजाइम का कार्य करते हैं। अब यहाँ पर कोई रिएक्शन अगर होती है तो उसमें आपके क्या होते हैं, कोई अगर रिएक्शन मान लो ए से आपका क्या बन रहा है, पी प्रोडक्ट बन रहा है, तो इसके लिए अगर आपको एंजाइम की जरूरत है, ठीक है, उत्प्रेरक की जरूरत है, तो इसके साथ में अगर आपका को एंजाइम दे रखा है, ठीक है, क्या है आपका को एंजाइम, तो को एंजाइम का मतलब होता है कि जो एंजाइम को एक्टिवेट करता है। को एंजाइम का मतलब क्या होता है? सह एंजाइम, ठीक है, या सह उत्प्रेरक कहते हैं, ठीक है। तो सह उत्प्रेरक का कार्य क्या होता है? उत्प्रेरक को एक्टिव करना, ठीक है, उत्प्रेरक को थोड़ी गतिशील बनाना। अब उत्प्रेरक क्या करेगा? आपका रिएक्शन को कंप्लीट करेगा, ठीक है। उत्प्रेरक क्या करेगा? आपका रिएक्शन को कंप्लीट करेगा। तो किसकी तरह काम करते हैं? एंजाइमों के सह उत्प्रेरक का कार्य करते हैं, या सह एंजाइमों के संयोजन में भाग लेते हैं, या इनसे सह एंजाइमों का निर्माण होता है, ठीक है। क्या करते हैं? सह एंजाइमों के संयोजन या सह एंजाइमों का निर्माण करने में ये भाग लेते हैं। शरीर में इनका संचय बहुत कम होता है, ये हमारे शरीर में बहुत कम मात्रा में स्टोर रहते हैं, ठीक है। इनकी अधिकांश मात्रा मूत्र के साथ, किसके साथ? मूत्र के साथ उत्सर्जन होता रहता है। अधिकांश मात्रा हमारे टॉयलेट के थ्रू बाहर निकलती रहती है। और क्या कर, कह रहा है? तो इसलिए इसे प्रतिदिन भोजन के साथ ग्रहण करना आवश्यक है। तो विटामिन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल हो जाते हैं। पर डे हमें भोजन के साथ में इनको प्राप्त करना है, ठीक है, ग्रहण करना है। विटामिन को मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है। अब विटामिन को हमने दो भागों में विटामिन को बांटा गया। वो कौन कौन से दो भाग हैं आपके? एक तो आपका है बस वसा में घुलनशील होते हैं आपके, और दूसरे होते हैं आपके जल में घुलनशील, ठीक है। एक एक करके हम जानेंगे। नंबर एक कह रहा है जल में घुलनशील विटामिन, ठीक है। कुछ विटामिन आपके ऐसे होते हैं जो जल में घुल जाते हैं। किसमें घुल जाते हैं भी? जल में घुल जाते हैं। और दूसरा कह रहा है वसा में घुलनशील, तो कुछ विटामिन आपके ऐसे होते हैं जो किसमें घुल जाते हैं? वसा में घुल जाते हैं या फैट सॉल्युबल होते हैं, ठीक है। कुछ आपके वाटर सॉल्युबल होते हैं और कुछ आपके फैट सॉल्युबल होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें वाटर सॉल्युबल की, तो इसमें आपके केवल दो ही पाए जाते हैं, बी और सी, ठीक है। केवल दो ही विटामिन आपके आते हैं वाटर सॉल्युबल में, विटामिन बी और विटामिन सी। तो विटामिन बी के कॉम्प्लेक्स, ठीक है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, इसमें आपका vitamin B, vitamin two, vitamin three, vitamin five, vitamin seven, vitamin nine, vitamin twelve, ये सभी आपके विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहलाते हैं, ठीक है। इसलिए इसको कहते हैं विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं, ठीक है।
तो ये सब दोनों आपके कैसे होते हैं? Water soluble, vitamin B complex और आपका विटामिन सी। दूसरा आपका है फैट, वसा में घुलनशील। इसके अलावा बी और सी को छोड़कर आपको जो भी बचता है ए डी के ई, ये सभी आपके कैसे होते हैं? फैट सॉल्युबल होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? Fat soluble. A D E K, ये सभी आपके कैसे होते हैं? Fat soluble. तो सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर एक, जल में घुलनशील विटामिन की। किसकी? जल में घुलनशील विटामिन, ठीक है, जो कि आपके बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी, ठीक है, दो ही विटामिन है। तो हम पहले बात करेंगे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। क्या? Vitamin B complex. तो अगर हम विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की बात करें तो कहना सबसे पहले ज्ञात विटामिन, ठीक है, जिसे फुल्क ने 1912 में, किसमें? 1912 में चावल की छीलन से पृथक किया था, ठीक है। चावल की जो छीलन होती है उससे इनने इसको पृथक किया था। किसने? फुल्क ने 1912 में, ठीक है, 1912 में। यह जल में घुलनशील तथा नाइट्रोजन युक्त होता है, वाटर सॉल्युबल होता है और इसमें आपका नाइट्रोजन तत्व पाया जाता है, ठीक है। कह रहा है इसे विटामिन बी का नाम दिया गया, ठीक है। क्या नाम दिया इसको? इसको विटामिन बी नाम दिया, ठीक है। इसमें नाइट्रोजन एलिमेंट था और ये आपका कैसा था? वाटर सॉल्युबल था। किसने बताया था? फुल्क ने देखा था चावल की छीलन में, कब? 1912 में, ठीक, याद रहेगा। कह रहा बाद में लगभग 10 ऐसे विटामिन, ठीक है, इसके बाद 10 ऐसे विटामिन की और खोज हुई, तब से इसे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का सामूहिक नाम दिया, ठीक है। बाद में ऐसे ही जो आपका पहले मिला था, ठीक इसी तरह के इससे मिलते जुलते गुणों वाले और 10 विटामिनों की खोज हुई, तब से इसे क्या कहने क्या कह दिया, इसको एक ग्रुप बना दिया जिसको इसका नाम दे दिया विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। क्या कह दिया? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, ठीक है, जो कि आपके पहले 1912 में जो चावल की छीलन से प्राप्त हुआ था विटामिन बी, उसी के समान इस, इनमें गुण पाए गए थे, ठीक है, उसी के आधार पर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो है इसको नाम दे दिया। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के कुछ विटामिन निम्न है, ठीक है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के कुछ विटामिन यहाँ पर इन्होंने एक एक करके डिस्कस किया है, उनको हम जानेंगे, ठीक है, कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले आपका हो जाएगा विटामिन बी या थायमीन। थायमीन क्या होता है इसका रासायनिक नाम, ठीक है, और क्या है आपका विटामिन बी वन, ठीक। तो विटामिन बी वन की अगर हम बात करें तो कह रहा है यह कार्बोहाइड्रेट तथा वसाओं के ऑक्सीकरण और ऑक्सीकरण यहाँ पर रण होगा, ठीक, ऑक्सीकरण है, ऑक्सीकरण और उपापचय में कार्बनिक पदार्थों से CO2 हटाने वाली अभिक्रियाओं को प्रेरित करने वाले एंजाइमों, कौन कौन सी अभिक्रियाओं से कह रहा है ये जो आपकी कार्बोहाइड्रेट और वसाएं होती हैं, ठीक है, उनके ऑक्सीकरण उपापचय क्या होते हैं? ऑक्सीकरण उपापचय से में कार्बनिक पदार्थों से जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनमें से क्या करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देते हैं या कार्बन डाइऑक्साइड को हटाने वाली अभिक्रियाओं को प्रेरित करने वाले एंजाइमों अथवा को कार्बोक्सिलेज के सह एंजाइमों का घटक होता है। क्या होता है? को कार्बोक्सिलेजों का सह एंजाइमों का ये आपका घटक होता है, ठीक है। कौन सा? विटामिन बी, ये कहते हैं इसको थायमीन। कह रहा हमें यह अनाज के छिलकों, दूध, हरी सब्जियों, ईस्ट, मांस आदि से प्राप्त होता है। तो ये क्या हो गया? इसके सोर्स हो गए, ठीक है। विटामिन बी या थायमीन के सोर्स क्या है आपके? अनाज है और अनाज के छिलके हो गए, दूध हो गया, हरी सब्जियां हो गए, ईस्ट हो गए, मांस हो गए, इनसे आपको विटामिन बी वन या थायमीन प्राप्त होता है। तो ये हो गया आपके विटामिन बी वन के सोर्स हो गए, ठीक है, सोर्स या स्रोत, ठीक है। क्या हो गया ये? विटामिन बी या बी वन या थायमीन के स्रोत हो गए। बात करते हैं विटामिन बी टू, ठीक है, इसको कहते हैं राइबोफ्लेविन, ठीक है। क्या कहते हैं इसको? राइबोफ्लेविन, फ्लेविन, ये आपका रासायनिक नाम है। कह रहे हैं इसे दूध से पृथक किया गया था। किससे? ये विटामिन जो आपका बी टू या आपका क्या है राइबोफ्लेविन, इसको दूध से अलग किया गया था या दूध में इसको देखा गया था। यह पीले रंग का, कैसे रंग का होता है? इसका रंग पीला होता है और ये क्या करता है? कैटाबोलिज्म में भाग लेता है। किसमें भाग लेता है आपका? कैटला कैटाबोलिज्म में। हमारे अंदर शरीर के अंदर जो आपकी उपापचयी अभिक्रियाएं होती हैं उनको हम कैटाबोलिक रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। कह रहा है सह एंजाइम का घटक होता है, ठीक है। किसका घटक होता है? ये सह एंजाइम का या को एंजाइम का एक भाग होता है, ठीक। नेक्स्ट है निकोटिनामाइड। क्या है आपका? निकोटिनामाइड एसिड या इसको कहते हैं नियासिन। क्या कहते हैं आपका इसको? नियासिन कहते हैं, ठीक है। निकोटिनामाइड या नियासिन, ठीक है, जो कि आपका विटामिन फाइव होता है। <clears throat> यह है ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण उपापचय में भाग लेने वाले, ऑक्सीकरण उपापचय यानी कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन में भाग लेने वाले एनएडी और एनएडीपीएच नामक सह एंजाइम का घटक होता है। कौन कौन से एंजाइम सह एंजाइम का घटक होता है? एनएडी और एनएडीपी, ठीक है। क्या? एनएडीपी, एनएडी जो हमने पहले पढ़ा था, एनएडी क्या होता है? Nicotinamide adenine diphosphate, NAD nicotinamide adenine diphosphate. NADP की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा? एनएडी निकोटिनामाइड डाइफॉस्फेट, ठीक है, क्या हो जाएगा? डाइफॉस्फेट, ठीक है, सह एंजाइम का घटक होता है। इसकी कमी से पेलेग्रा नामक रोग हो जाता है। क्या हो जाता है? पेलेग्रा नामक आपका रोग हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका इससे? पेलेग्रा नामक, इससे आपका नियासिन या आपका निकोटिनिक एसिड, ठीक है, नियासिन या निकोटिनिक एसिड जिसको विटामिन बी फाइव के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो विटामिन सी सिक्स, ठीक है, विटामिन आपका बी सिक्स क्या है, बी सिक्स, या इसको कहते हैं पायरिडॉक्सिन। क्या कहते हैं, इसका केमिकल नाम क्या होता है आपका, पायरिडॉक्सिन। यह अमीनो अम्ल के उपापचय में भाग लेता है। किसके किसके उपापचय में भाग लेता है, अमीनो अम्ल के उपापचय में भाग लेता है आपका कौन सा, पायरिडॉक्सिन या विटामिन बी सिक्स, ठीक है। इसकी कमी से रक्त क्षीणता हो जाता है, क्या हो जाता है, एनीमिया हो जाता है आपका, एनीमिया हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है आपका, एनीमिया या रक्ताल्पता इसको कहते हैं, रक्ताल्पता यानी कि खून की कमी हो जाती है। क्या हो जाता है आपका, खून की कमी हो जाती है, ठीक है, एनीमिया या रक्त क्षीणता, ठीक है, किससे हो जाता है आपका, विटामिन बी सिक्स या पायरिडॉक्सिन, ठीक है। क्या होता है, विटामिन बी सिक्स या पायरिडॉक्सिन। इसके बाद आपके कुछ नाम और दे रखे हैं, पैंटोथेनिक पैंटोथेनिक एसिड, फोलिक अम्ल का, फोलिक अम्ल समूह, विटामिन बी ट्वेल्व जिसको कहते हैं साइनोकोबालामिन, ये आपके और आपके बी विटामिन के जो है एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं विटामिन सी, ये तो आपके हो गए कुछ विटामिन बी टू के, विटामिन बी के, बी कॉम्प्लेक्स के एग्जाम्पल, ठीक है। नेक्स्ट आपका है विटामिन सी, इसे कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। क्या कहते हैं इसको, एस्कॉर्बिक एसिड। ये इसका क्या होता है, केमिकल नेम होता है। इसका मुख्य कार्य ऊतकों में कोशिकाओं को परस्पर बांधे रखने वाले अंतरकोशिकीय पदार्थ के मैट्रिक्स कोलेजन, यानी कि ऊतकों में जो आपकी छोटी छोटी कोशिकाएं होती है, ठीक है, आपके टिश्यूज के अंदर जो आपकी छोटी छोटी कोशिकाएं होती है, मान लीजिए क्या है आपका ऊतक है, ठीक है, क्या है ऊतक, इसके अंदर आपकी जो छोटी छोटी कोशिकाएं होंगी, ठीक है, छोटी छोटी कोशिकाओं को परस्पर बांधे रखने वाले अंतरकोशिकीय पदार्थ जो क्या होता है आपका मैट्रिक्स, अंतरकोशिकीय पदार्थ के मैट्रिक्स कोलेजन तंतुओं, इसके अंदर क्या भरा होगा आपका मैट्रिक्स पदार्थ भरा होगा, ठीक है, क्या होगा पदार्थ के तंतुओं, हड्डियों के मैट्रिक्स व दांतों के डेंटिन के निर्माण को सामान्य रूप से बनाए रखने का है। क्या काम होता है इसका भाई, कोशिकाओं के अंदर, ठीक है, ऊतकों में कोशिकाओं को क्या करता है, परस्पर बांधे रखने वाले अंतरकोशिकीय पदार्थ के मैट्रिक्स कोलेजन तंतु, ठीक है, मैट्रिक्स कोलेजन तंतुओं और हड्डियों हड्डियों का जो मैट्रिक्स होता है उसको और दांतों के डेंटिन के निर्माण को सामान्य रूप से बनाए रखने का कार्य है किसका आपका विटामिन सी का, या इसको कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। कह रहा है इसकी कमी से क्या हो जाता है आपका स्कर्वी रोग हो जाता है। क्या हो जाता है इसकी कमी से, स्कर्वी रोग हो जाता है, ठीक। दूसरा है आपका वसा में घुलनशील विटामिन, ठीक है, क्या है आपका वसा में घुलनशील विटामिन, यानी कि फैट सोल्यूबल विटामिन।
फैट सॉल्युबल विटामिन। अब हम बात करेंगे उन विटामिनों की जो आपकी फैट में सॉल्युबल होती हैं, ठीक है। कौन कौन से विटामिन हैं जो आपके वसा में घुलनशील होते हैं। देखो तो सबसे पहला आपका है विटामिन ए, ठीक है। क्या है विटामिन ए आपका? रेटिनॉल। रेटिनॉल इसका क्या है? केमिकल नेम है, ठीक है। रेटिनॉल इसका केमिकल नेम है आपका विटामिन ए का। इसका संश्लेषण यकृत या आंत्रीय श्लेष्मा की कोशिकाओं में कहाँ होता है आपका? जो विटामिन ए होता है वो आपका कहाँ रहता है? यकृत या लीवर में, ठीक है। कहाँ? यकृत या लीवर में इसका संश्लेषण होता है। एवं आंत्रीय श्लेष्मा की कोशिकाओं में गाजर से, ठीक है, किससे? गाजर से तथा हरी गहरी हरी सब्जियों से प्राप्त कैरोटिन से होता है, ठीक है। या तो कहाँ होगा आपका? लीवर में होगा, या आंत्रीय श्लेष्मा आपकी जो इंटेस्टाइन होती है उसमें जो एक चिपचिपा पदार्थ होता है, तरल पदार्थ होता है श्लेष्मा टाइप, उसकी कोशिकाओं में गाजर के तथा गहरी हरी गहरी हरी रंग की सब्जियों से प्राप्त कैरोटिन से होता है, ठीक है। किससे होता है? गहरी हरी सब्जियां क्या प्रदान करती हैं ये गहरी हरी सब्जियां आपको? कैरोटिन, और कैरोटिन से आपका क्या मिलता है आपको? विटामिन, सॉरी विटामिन आपका क्या मिल जाएगा यहाँ पर? विटामिन ए मिल जाएगा, ठीक है। कह रहा है इसकी कमी से आपका क्या हो जाता है? रतौंधी रोग हो जाता है। क्या हो जाता है? रतौंधी रोग हो जाता है, ठीक है। नाइट ब्लाइंडनेस जिसे कहते हैं, शाम के समय थोड़ा कम दिखाई देने लगता है, ठीक। तो ये हो गया आपका फैट सोल्यूबल। दूसरा है आपका विटामिन डी। क्या है? विटामिन डी, जिसे कहते हैं कैल्सीफेरॉल। क्या कहते हैं? कैल्सीफेरॉल कहते हैं, ठीक है। विटामिन डी आपका केमिकल नेम क्या हो जाएगा इसका? कैल्सीफेरॉल हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है इसका संश्लेषण जंतु शरीर में ही होता है। कहाँ होता है? जंतुओं के शरीर में होता है, ठीक। कह रहा है जिसके लिए सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है, यानी कि सूर्य के प्रकाश में जंतुओं के शरीर में विटामिन डी का फॉर्मेशन होता रहता है, ठीक है, स्वतः होता रहता है, इसलिए इसे धूप या धूप का विटामिन भी कहते हैं। तो ये आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप पूछा जा सकता है कि धूप का विटामिन किसे कहते हैं। आपको दे देगा vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी। तो क्या हो जाएगा आपका? विटामिन डी। किसका विटामिन है ये? धूप का विटामिन भी इसको कहते हैं। यह दांतों, हड्डियों के स्वास्थ्य एवं विकास में विकास में महत्वपूर्ण होते हैं। इससे हमारे जो दांत होते हैं और हड्डियां होती हैं ये इन्हीं के बने होते हैं, इनके विकास में इनका जो है महत्वपूर्ण योगदान होता है, ठीक है। किसका? विटामिन डी का, हड्डियां और दांत। कह रहा है इसकी कमी से आपका क्या हो जाता है? सूखा रोग हो जाता है। कौन सा हो जाता है आपका? सूखा रोग हो जाता है विटामिन डी की कमी से, ठीक है। तो ये तो था आज का विटामिन, ठीक है, विटामिन।
शब्द किसने दिया था आपका? फुल्क ने दिया था। किसने दिया था? फुल्क ने दिया था। कब दिया था आपका? 1912 में दिया था, ठीक है। कब दिया था? 1912 में दिया था, ठीक है, फुल्क ने। तो बस आज के लिए यहीं, अगले क्वेश्चन में मिलेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। तो इसको एक दो बार अच्छे से पढ़ लेना। विटामिन हमारी दो तरह की थी, कौन कौन सी थी? विटामिन हमारी दो तरह की थी, कौन कौन सी थी? एक तो था आपका वाटर सॉल्यूबल, क्या है आपका? वाटर सॉल्यूबल, और दूसरा क्या है आपका? फैट सॉल्यूबल, ठीक है। तो वाटर सॉल्यूबल में आपने कौन कौन सा विटामिन पढ़ा था? हमने पढ़ा था विटामिन बी, क्या पढ़ा था? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, और क्या पढ़ा था आपका? विटामिन सी, ठीक है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी। और यहीं पर अगर हम फैट सॉल्यूबल की बात करें तो इसमें क्या पढ़ा था आपने? पढ़ा था विटामिन ए पढ़ा था, ठीक है, और विटामिन डी पढ़ा था। केवल इसमें दो ही विटामिन पढ़े थे, विटामिन ए और विटामिन डी, ठीक। तो इनको एक एक करके जो है डिस्क्राइब कर देना, ठीक। तो ये आपका क्वेश्चन पूरा हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। और इसकी साइट है W W dot Paper Hacker dot in, ठीक है। इसकी साइट है W W dot Paper Hacker dot in पर अगर आप जाओगे तो वहाँ से बहुत ज़्यादा मैटर आपको मिल जाएगा, ठीक है। नोट्स हो या वीडियो की प्लेलिस्ट आप वहाँ से देख सकते हो। और इसका ये जो वीडियो है इसका अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए, ठीक है, पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। क्या कर सकते हैं? डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी अच्छे से करते हैं, ठीक है। बन रही है हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.